Hello and welcome to GS vaarta। GS vaarta में हम जान रहे हैं bhakti saints को, ठीक है। Various part of the India में भक्ति सेंट जो रहे, ठीक है, उन्होंने कहाँ कहाँ जो है वो भक्ति मूवमेंट को आगे बढ़ाया है, ठीक है। तो उसमें जो आज, ठीक है, पार्ट थर्ड जो है हम पढ़ेंगे, ठीक है, भक्ति सेंट का थर्ड पार्ट है ये, ठीक है। इससे पहले भी दो लेक्चर्स हो चुके हैं bhakti saints पर, ठीक है। आ, तो उसमें जो है हम जो आज पढ़ेंगे वह है ramananda, vallabhcharya, kabir das and guru nanak, ठीक है। ये फोर सेंट्स जो रहे इनके बारे में जानेंगे आपकी ये कहाँ से जो है वो भक्ति मूवमेंट को आगे बढ़ाते हैं, ठीक है, किस एरिया से। देखिएगा फर्स्ट है हमारे ramananda. अब देखिए ramananda किस टाइम के जो भक्ति सेंट हैं, देखिए thirteen hundred to thirteen hundred eighty A D, ठीक है, इस समय के जो है ये आ, जो भक्ति सेंट रहे। अब देखिएगा he was fourteen century Vaishnava devotional poet saint, ठीक है। थर्टीन फोर्टीन सेंचुरी के टाइम पे क्या वैष्णव डिवोशनल सेंट रहे, ये वैष्णव जो है कृष्ण को मानने वाले, ठीक है, कृष्ण को मानने वाले हैं ये, ये पता होना चाहिए आपको, डिवोशनल पोएट थे, ठीक है, साथ में सेंट भी थे, ठीक है। He developed his philosophy and devotional themes inspired by Lord Rama, ठीक है, लॉर्ड रामा से इंस्पायर्ड होके जो है वो उनकी फिलोसफी और डिवोशनल थीम्स जो हैं वो उन्हीं पर बेस्ड हैं, ठीक है। और जो कृष्णा जो है वो लॉर्ड रामा के ही अवतार है, ठीक है, ये इनकारनेशन है, ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है, ये आ, कृष्णा, ठीक है, लॉर्ड कृष्णा जो है। अब देखिएगा, evidence also suggest that Ramananda was influenced by Nathpanthi, ठीक है, ramananda जो है नाथपंथी जो एसेटिक्स हैं, ठीक है, उससे भी जो है इन्फ्लुएंस थे, ठीक है। ये नाथपंथी जो है वो एक yoga school of Hindu philosophy है, ठीक है। योगा योगा स्कूल में कई सारे फिलोसफीज हैं, तो उसमें नाथपंथी भी एक फिलोसफी है, ठीक है, तो उससे इंस्पायर्ड लगते हैं ramananda हमारे, ठीक है। अब देखिए, then an early social reformer Ramananda accepted disciples without discriminating discriminating anyone by gender, class, caste और रिलीजन, ठीक है। देखिए ramananda ने किसी को भी, ठीक है, कोई भी उनका डिसाइपल्स बन सकता है, ठीक है, उनको फॉलो उनको फॉलो कर सकता था, ठीक है। आ, उनने कोई भी भेदभाव नहीं किया, ठीक है, on the basis of gender, ठीक है, क्लास, कास्ट और रिलीजन, इन पर उन्होंने कोई भी डिस्क्रिमिनेशन नहीं किया इस बेसिस पे, ठीक है। His disciples included, ठीक है, कबीर, रविदास, भक्त भगत पीपा, ठीक है, ये उनके क्या है डिसाइपल्स रहे, ठीक है, बड़े फेमस डिसाइपल्स रहे उनके ये ramananda के, कबीर, रविदास और भगत पीपा जो इनको मानते थे। His verse is mentioned in the Sikh scripture Adi Granth, ठीक है, इनके जो वर्स हैं, ठीक है, इनके द्वारा जो लिखी गई बातें हैं, ठीक है, सिख स्क्रिप्चर में आपको मिल जाएंगी आदि ग्रंथ में, ठीक है, आदि ग्रंथ में उनके लिखी गई बातें हैं ramananda की। Some of his work include Gyan Leela, ठीक है, इनके द्वारा जो लिखी गई देखिए ज्ञान लीला है, योग चिंतामणि हिंदी में, ठीक है, वैष्णव माता भाजा भास्करा, ठीक है, रामकर्णा पद्धति, ठीक है, संस्कृत में, ठीक है, ये उनके द्वारा लिखी गई कुछ।
बुक्स हैं, ठीक है, वर्क्स है कह सकते हैं इनके। नेक्स्ट इज vallabhcharya, ठीक है। vallabhcharya किस टाइम पर है देखिए, कौन किस टाइम के सेंट हैं देखिए, 1479 टू 1531 एडी के टाइम पे हमें जो है इनका जो दौर रहा, ठीक है। He was also known as Achintya Bhadra, ठीक है, अचिंता भद्रा, ठीक है, इस नाम से भी उन्हें जाना जा, जाना जाता है। He was the first to promote Krishna bhakti, ठीक है, ये पहले ऐसे रहे जो कृष्ण भक्ति को on the basis of Mahabhagavat Purana जो है वो प्रमोट करते हैं, ठीक है, कृष्ण भक्ति को इस महाभागवत पुराण के बेसिस पे जो है प्रमोट करते हैं, ठीक है। He founded the philosophy of Shuddha Advaita, ठीक है, शुद्ध अद्वैता नाम की फिलोसफी जो है वो ये इसको प्रमोट करते हैं, which believed in absolute union, ठीक है। ये किस पे बिलीव करती है? एब्सोल्यूट यूनियन में। यूनियन, एब्सोल्यूट यूनियन का मीनिंग है कि कंप्लीट जो है आपका यूनियन जो है गॉड के साथ हो जाए, ठीक है, जो भी जिसको भी आप फॉलो कर रहे हैं, ठीक है, उनके साथ आपका जो है कंप्लीट यूनियन, ठीक है, जब आपका और इनका क्या मिलन हो जाए पूरा, ठीक है, जो गॉड जो भी है ये इनका और, ठीक है, आप इनके बारे में इतना डिवोट हो जाए, ठीक है, ये गॉड जो है आपके जो गॉड हैं, ठीक है, और जो डिसाइपल है, ठीक है, जो डिसाइपल होंगे वो इस तरीके से फॉलो करेंगे कि कंप्लीट यूनियन हो जाए उन दोनों का, ठीक है, इस तरीके से। He prescribed Pushti Marga as a means for salvation, ठीक है, एक्सट्रीम डिवोशन टू गॉड, ठीक है, पुष्टि मार्ग कहते हैं एक्सट्रीम डिवोशन टू, ठीक है, पुष्टि मार्ग उन्होंने बताया कि पुष्टि मार्ग से क्या होता है, क्या है कि, ठीक है, वही जो है वो मोक्ष प्राप्त करने का जो है एकमात्र जो है वो रास्ता है, ठीक है, सेल्वेशन या एक्सट्रीम डिवोशन करना है आपने, ठीक है, ये एक्सट्रीम डिवोशन करना है गॉड को लेके, तभी आपको क्या है सेल्वेशन मिल सकती है, ठीक है। एक्सट्रीम डिवोशन टू गॉड जो है वो कहते हैं कि सेल्वेशन का मीन्स है, ठीक है, मोक्ष प्राप्त करने का, vallabhcharya कहते हैं ये। नेक्स्ट हमारे जो सेंट रहे वो है kabir das. kabir das का जो टाइम रहा वो है 1442 1518 एडी, ठीक है, इस समय पर जो है वो आप देखते हैं kabir das की का जो भक्ति मूवमेंट है, ठीक है। He was a fifteen century Indian mystic poet and saint, ठीक है, पोएट भी रहे सेंट भी रहे, whose writing influenced Hinduism bhakti movement, ठीक है। His verses are found in Sikhism scripture Guru Granth Sahib. Guru Granth Sahib में कई kabir das के जो आ, जो दोहे वगैरह हैं, ठीक है, वर्सेस वगैरह हैं जो वो लिखे गए हैं, उसमें भी इंक्लूड इंक्लूडेड है। He was a disciple of Ramananda. Ramananda का डिसाइपल रहा, इससे पहले भी आपको बता चुके हैं, जो ramananda के बारे में बताया था। He mounted a spirited spirited attack against the superficial religious practices followed by both Hindus and Muslim, ठीक है। उन्होंने क्या किया था, इनका kabir das का जो ठीक है, किसके अगेंस्ट है देखिए, सुपरफिशियल रिलीजियस प्रैक्टिसेस, देखिए रिलीजियस प्रैक्टिसेस, देखिए ऐसी रिलीजियस प्रैक्टिसेस जिनका कोई मीनिंग नहीं है, ठीक है, वो उसके अगेंस्ट थे, ठीक है। देखिए कुछ एसेंशियल प्रैक्टिसेस हैं रिलीजियस प्रैक्टिसेस में, ठीक है, जिसके जिस पर तो बेस होता है, लेकिन, लेकिन कुछ प्रैक्टिसेस ऐसी हैं जो अननेसेसरी होती हैं, ठीक है। ऐसी, ऐसी प्रैक्टिसेस हिंदूज में भी, हिंदुइज्म में भी मिल जाएंगे आपको, मुस्लिम से मिल जाएंगे। तो ऐसी जो प्रैक्टिसेस होती थी, ठीक है, उसके बड़े अगेंस्ट रहते थे kabir das, ठीक है। Kabir suggested that truth is the truth it is, ठीक है, Kabir suggested that truth is with the person who is on the path of righteousness, ठीक है। उनका कहना था कि जो सत्य है, ठीक है।
वो उस पर्सन के साथ हमेशा रहता है जो कि राइचुअसनेस का पाथ जो है फॉलो करता है। राइचुअसनेस कहते हैं धर्म के, ठीक है, जो धर्म का पाथ फॉलो करेगा, ठीक है, उसके साथ सत्य हमेशा रहेगा, ठीक है, सत्य जो है हमेशा रहेगा, ठीक है। धर्म के पाथ को फॉलो करने वाला जो इंसान होगा वो सत्य उसके साथ हमेशा रहेगा, ये उनका कहना था। Considers all creatures on earth as his own self, ठीक है, सारे जो क्रीचर्स हैं उनको अपना जैसा ही माना उन्होंने। And who is passively detached from all affairs of the world, ठीक है, पैसिवली डिटैच रहना आपको, ठीक है, जो भी दुनिया में हो रहा है उससे पैसिवली डिटैच रहना, ठीक है, ठीक है, उससे ज़्यादा मोहमाया नहीं रखनी है, ठीक है, इस तरीके का उनका कहना था। He was the first to reconcile Hinduism and Islam, ठीक है, रिकनसाइल कहते हैं आपके हिंदुइज्म एंड इस्लाम के बीच में जो रिकनसिलेशन का मीनिंग है, जो भी मतभेद हो रहे हैं, ठीक है, इन दोनों के बीच में जो भी विवाद हो रहा है, ठीक है, उसके बीच में रिकनसाइल का काम करते हैं, ठीक है, सु-, सुलझाने का काम कह सकते हैं आप उसको, कि हिंदुइज्म और इस्लाम के बीच में जो भी विवाद हो रहे हैं, ठीक है, उसके पहले ऐसे थे जो रिकनसाइल किया उन्होंने। He believed in in formless God, formless God की बात करते हैं, which means कि ये कौन से form of, uh, school of thought से आते हैं, निर्गुणा, ठीक है, निर्गुणा स्कूल ऑफ थॉट से आते हैं, जो कि कहते हैं कि गॉड जो है क्या फॉर्मलेस है, उसका कोई एट्रीब्यूट नहीं है, ठीक है, फॉर्मलेस है, एट्रीब्यूट नहीं है। ये आपको मैंने बताया था, आपको सगुना और निर्गुणा जब पढ़ाया था, ठीक है, फॉर्मलेस है, गॉड जो है फॉर्मलेस है, एट्रीब्यूट नहीं है, कोई क्वालिटी भी नहीं है उस गॉड की, ठीक है, फॉर्मलेस है, ठीक है। और, और देखिए इस तरीके के जो, अ, स्कूल ऑफ थॉट है, यहाँ पर जो है वो आपको, अ, जो अपनी, अ, अ, आइडल वर्शिप है वो नहीं दिखती, आइडल वर्शिप आप नहीं दे-, होते हुए देखते हैं, ठीक है, आइडल वर्शिप नहीं देखते हैं। Kabir le-, Kabir legacy survives and continues through Kabir Panth, ठीक है, उनकी लेगेसी जो कबीर पंथ के नाम से, ठीक है, वो, अ, सर्वाइव हुई, ठीक है, आगे बढ़ी है कबीर पंथ के नाम से। रिलीजियस, रिलीजियस कम्युनिटी, ठीक है, रिलीजियस कम्युनिटी है that recognises him as its founder, ठीक है। कबीर पंथ के जो लोग हैं वो मानते हैं कि कबीर जो है इसके फाउंडर रहे हैं, ठीक है। अ, कबीर पंथ का मीनिंग है पाथ ऑफ कबीर, ठीक है, उनके बताए गए रास्ते जो होते हैं उनको कबीर पंथ का नाम दे दिया गया, ठीक है। अ, साथ ही में and is one of the sant, uh, Math, Math sect, ठीक है, its member are known as Kabir Panth, ठीक है। अब देखिए कबीर पंथ को मानने वाले लोग को कबीर पंथीज भी कहा जाता है, ठीक है। ये रहा, ही रोट, उन्होंने लिखा, देखिए उन्होंने कौन, कबीर ने कौन कौन सी, अ, लिखी है, देखिए यहाँ पर उनकी रचनाएँ कौन कौन सी हैं, सबद, बीजक, दोहा, होली, रेखाताल, ठीक है। ये प्रोपेगेटेड राम भक्ति, ठीक है, राम भक्ति को जो है उन्होंने आगे फैलाया, ठीक है, राम भक्ति को। नेक्स्ट is guru nanak, ठीक है। guru nanak क्या कहते हैं, देखिए guru nanak देखिए तलवंडी नियर लाहौर में इनका जन्म होता है, ठीक है। guru nanak, guru nanak की जो बर्थ एनिवर्सरी है वो होती है, उसको guru nanak गुरु पर्व के नाम से भी सेलिब्रेट किया जाता है by Sikhs all over the world, ठीक है, ऑल ओवर द वर्ल्ड उन ये guru nanak जी का जो बर्थ एनिवर्सरी है उसको guru nanak गुरु पर्व के नाम से भी सेलिब्रेट किया जाता है। The last part of his life was spent in Kartarpur Sahib, ठीक है। उनका जो लास्ट टाइम रहा वो करतारपुर साहिब जो है पंजाब में, वहाँ जो है उनका लास्ट टाइम रहा, where he was joined by many disciples attracted by his teaching, ठीक है, जहाँ उनको कई उनके जो फॉलोअर्स हैं उनने जो है ज्वाइन किया, ठीक है, जो कि उनसे प्रभावित हुए थे।
अब देखिए the most famous teaching attributed to Guru Nanak are that there is only one God, ठीक है। उनका मानना भी ये था कि गॉड जो है ओनली वन है, ठीक है, मल्टीपल गॉड में इनका बिलीव नहीं था। And that all human beings can have direct access to God, ठीक है, with no needs of rituals and priest. अब उनका कहना था कि देखिए हर किसी भी जो पर्सन है, ठीक है, गॉड, अगर ये गॉड रहे तो और ये पर्सन है, ठीक है, कोई भी पर्सन है एक्स वाई जेड, ठीक है, कोई भी पर्सन जो है गॉड तक डायरेक्टली जो है पहुँच सकता है, गॉड तक क्या है डायरेक्टली पहुँच सकता है without any means of rituals, ठीक है, ये without any, without any need of rituals, ठीक है, रिचुअल्स की कोई ज़रूरत नहीं है यहाँ, रिचुअल करने की कोई ज़रूरत नहीं है, रिचुअल्स और प्रीस्ट की भी कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है, आप डायरेक्टली जो है गॉड को एक्सेस कर सकते हैं, ठीक है, इनका ये कहना था। His most radical social teachings, ठीक है, उनकी जो रेडिकल सोशल टीचिंग्स में देखिए एक बात ये रही कि उन्होंने कास्ट सिस्टम को बिल्कुल नकार दिया, कास्ट सिस्टम के बिल्कुल अगेंस्ट थे वो, and thought that everyone is equal. उन्होंने कहा कि everyone is equal regardless of caste and gender, ठीक है, सबके इक्वलिटी को प्रमोट किया, ठीक है इन्होंने, ठीक है, क्वाल-, अ, कास्ट जेंडर, ठीक है, इस बेसिस पे जो है उन्होंने डिस्क्रिमिनेशन नहीं करते, अ, करने को कहा उन्होंने, ठीक है। He introduce the concept of God, ठीक है, उन्होंने, अ, उन्होंने कॉन्सेप्ट ऑफ गॉड दिया that is Waheguru, ठीक है, वाहेगुरु का कॉन्सेप्ट दिया उन्होंने। इसका मीनिंग क्या होता है, an entity that is shapeless, ठीक है, ऐसी एंटिटी जो शेपलेस है, ठीक है, कोई फॉर्म नहीं है उसका, निर्गुणा भक्ति ऑफ शाखा से आ जाते हैं, बिल्कुल निर्गुणा, निर्गुणा स्कूल ऑफ थॉट से निकल के आ रहे हैं ये वाले थॉट्स, ठीक है, टाइमलेस है, ओमनी प्रेजेंट, ओमनी प्रेजेंट, ठीक है, सब जगह प्रेजेंट है वो, ठीक है, इनविजिबल है, दिखाई नहीं देता है हमको। Other names for God in the Sikh faith are Akal Purakh है, निरंकार, निरंकार, ठीक है। ये भी सिख, अ, जो, अ, रिलीजन है उसमें गॉड को देखिए अकाल पुरख के नाम से भी जाना जाता है, निरंकार के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। वाहेगुरु का देखिए उनने कॉन्सेप्ट दिया, वाहेगुरु ऐसा गो-, ठीक है, ऐसी एंटिटी है जो कि शेपलेस है, कोई शेप नहीं होता उसका, टाइमलेस है, कोई टाइम नहीं बाउंडेड नहीं है, ओमनी प्रेजेंट, ठीक है, हर जगह प्रेजेंट है वो, ठीक है, इनविजिबल जो हमें दिखाई नहीं देगी। अब Guru Granth Sahib the holiest book of Sikh contain 974 poetic hymns compose by Guru Nanak, ठीक है, guru nanak के द्वारा जो है वो जो हाइम्स है उनके द्वारा जो लिखी गई जो भी, अ, हाइम्स है, ठीक है, कविताएँ कह सकते हैं उनको, ठीक है, अ, तो वो कहाँ है गुरु ग्रंथ साहिब में वो लिखी, उसमें इंक्लूडेड है ये जो रचना है, ठीक है। Now this is all about, uh, the bhakti saints, ठीक है। Now for the GS vaarta viewers, if you are liking our content, please like, share and subscribe. Thank you so much.